दो दिन पहले हमने एक वीडियो डाला था DeathAdder Essential versus Cosmic Byte के फायरस्टॉर्म का। वीडियो जो है आप लोगों ने हाथों हाथ लिया, बहुत सारे क्वेरीज उस पर ऑलरेडी आ रहे थे। एक और उस वीडियो से क्वेश्चन अराइज हुआ है दोस्तों, वो ये है कि बहुत सारे लोग कंफ्यूज्ड है Logitech का G102 या फिर रेजर का DeathAdder Essential. अब ये दो जो mouse है, ये दोनों mouse अपने आप में बहुत ही पोटेंशियलिटी के साथ आते हैं और साथ ही अच्छे खासे ब्रांड नेम के साथ भी आते हैं। आज उसी की बात करेंगे। आज ये जो प्रॉब्लम है इसी को एड्रेस करेंगे, बताएंगे आपको कि आपको तो एक ही mouse लेना है तो best value for money mouse इन दोनों में से कौन सा सही रहने वाला है। लेकिन दोस्तों इससे पहले कि इस एपिसोड में हम और आगे फर्दर प्रोसीड करें, नीचे जो भरोसे वाला बटन है, नीचे जो सब्सक्राइब वाला बटन है उसे दबाओ, नोटिफिकेशन को ऑल पे करो, क्योंकि यही वो ताकत है जो हमें इस तरह के वीडियोस को बनाने के लिए किस तरह के अनबायस्ड, न्यूट्रल और बेबाक हमारी राय रखने में मदद करती है और साथ ही कंपनीज के जो बड़े बड़े ल्यूक्रेटिव ऑफर्स आते हैं मेल के ऊपर, उन्हें रिजेक्ट करने की भी ताकत देती है। दैट्स बीइंग सेड, चलिए आज बात करते हैं रेजर के DeathAdder Essential versus Logitech के G102 के कंपैरिजन की बात TECH BOXHINDI के साथ। अच्छा दोस्तों, इससे पहले कि हम इस एपिसोड में और फर्दर डूब जाए, आपने और हमने जो मिलकर यहाँ पे वॉर संग्राम जो कंपटीशन चालू किया है वो जो है ऑन है। वोटिंग जो है चालू हो चुकी है, इंस्टा पे भी वोटिंग हो रही है, यूट्यूब पे भी वोटिंग हो रही है, जहां पे हो वहां पे वोटिंग करो, दोनों जगह हो तो दोनों जगह वोटिंग कर सकते हो। जिस सेटअप को सबसे ज्यादा वोट मिल जाएगा उसे हमारी तरफ से मिलेगा एक फ्री डोमिनोज का वाउचर। चलिए सबसे पहले बेस से शुरू करते हैं। अगर इसी वक्त ये दोनों mouse मैं आपके डेस्क में रख दूं तो आपको क्या फील होगा, या ये दोनों mouse में से कौन सा mouse जो है सबसे ज्यादा आपके डेस्क के ऊपर टिकने वाला है। तो सबसे पहले बात करते हैं Logitech G102 का। यहाँ पे जो आपको बिल्ड मिल रहा है कंपेरेटिवली रेजर के DeathAdder Essential से थोड़ा सा वीकर साइड में मिलता है। ओवरऑल कंस्ट्रक्शन इसका भी अच्छा है उसमें नो डाउट, लेकिन यहाँ पे जो अच्छी चीज है वो ये है कि ये एम्बीडेक्स्ट्रियस डिजाइन के साथ आता है, लेफ्ट हैंड राइट हैंड दोनों के साथ ऑपरेटेबल है और साथ ही क्लॉ ग्रिप वगैरह अगर यूज करना है तो Logitech G102 बेहतर mouse साबित होता है। वहीं अगर रेजर की बात करें, Razer DeathAdder Essential जो है थोड़ा सा बल्कियर mouse है, इसलिए यहाँ पे जो है आपके medium to large palm size को अच्छे से एकोमोडेट करेगा। Logitech जो है छोटे पाम साइज या मीडियम पाम साइज को अच्छे से एकोमोडेट करता है। वहीं अगर बात करें एसेंशियल के ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी की, बेटर बिल्ड क्वालिटी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। रॉक सॉलिड फील होता है हाथ के ऊपर और साथ ही स्पेशली राइट हैंड वालों के लिए एर्गोनॉमिकली डिजाइन है। ओवरऑल mouse को पलट कर देखें तो यहाँ पे जो फीट्स है वो भी आइडेंटिकल यहाँ पे देखने को मिलता है। पॉलीटेट्राफ्लोरोइथिलीन पीटीएफई के फीट देखने को मिलता है, लेकिन दोस्तों ज्यादा कवरेज जो है बेटर स्मूथनेस प्रोवाइड करता है रेजर के साथ। यहाँ पे आपको पीटीएफई की जो कवरेज है वो रेजर में ज्यादा देखने को मिलती है। अब Logitech में जो आपको बॉडी टू वेट रेशियो देखने को मिल रहा है वो 85 ग्राम का देखने को मिल रहा है, विच इज आइडियल.
बहुत अच्छा नहीं कहूंगा, लेकिन ठीक ठाक है। लेकिन इससे भी बुरा क्या हो सकता है, वो है रेजर का बॉडी वेट। 100 ग्राम के आसपास यहाँ पे आपको वेट देखने को मिल रहा है। हालांकि उसे कॉम्पनसेट करता है नीचे बेहतरीन कवरेज ऑफ पीटीएफई फीट। दोनों में आपको मैकेनिकल स्विच देखने को मिल जाता है। रेजर में आपको जहां रेजर के अपने मैकेनिकल स्विच देखने को मिल रहा है जो कि 20 टू 30 मिलियन की स्ट्रोक्स चलने वाले हैं। वहीं अगर बात करें Logitech G102 की, तो यहाँ पे आपको ओमरॉन के स्विच देखने को मिल रहा है, वो भी ऐसा वैसा नहीं, D2FC F7N model जो है आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, जो कि अगेन आपको 20 टू 30 मिलियन की स्ट्रोक्स इजीली दिलाने वाला है। और अगर नंबर ऑफ बटन्स की बात करें, रेजर में आपको 5 और Logitech में 6 बटन का सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा। अगेन सारे बटन जो है आपके प्रोग्रामेबल है, क्योंकि दोनों ही mouse जो है अपने अपने सॉफ्टवेयर सपोर्ट के साथ आता है और बढ़िया सॉफ्टवेयर सपोर्ट के साथ आता है। रेजर में एक बहुत इंपॉर्टेंट बटन कम है, वो है डीपीआई का बटन। अगर आप गेमिंग के दौरान फ्रीक्वेंटली डीपीआई को चेंज करते हो, ये अगर आदत है या नीड है, तो आपको रेजर की तरफ बिल्कुल नहीं देखना चाहिए, क्योंकि रेजर में जब आप डीपीआई को चेंज करोगे तो आपको हर बार जो है सॉफ्टवेयर खोलना पड़ेगा और वहां से जाके आपको डीपीआई टॉगल करना पड़ेगा। आपको Logitech G102 में डेडिकेटेड डीपीआई बटन देखने को मिलता है, जो कि बढ़िया काम करता है, इन गेम भी बढ़िया परफॉर्मेंस निकाल के आपको देने वाला है। यहाँ पर Logitech और रेजर में आपको क्या सेंसर देखने को मिलता है? रेजर में आपको रेजर का अपना गेमिंग ग्रेड ऑप्टिकल सेंसर देखने को मिलता है, इससे ज्यादा कुछ भी रेजर जो है डिस्क्लोज नहीं करती है। वहीं अगर Logitech की बात करें, यहाँ पे रॉबिन का 32 बिट एआरएम सेंसर आपको देखने को मिलता है। रेजर में जो आईपीएस आपको मिलेगा इसके गेमिंग ग्रेड ऑप्टिकल सेंसर से वो 220 का देखने को मिलेगा और एक्सीलरेशन जो है 30G का देखने को मिलता है। वहीं अगर Logitech की बात करें, यहाँ पे रॉबिन 32 एआरएम चिपसेट जो है आपको आईपीएस 200 का देगा और एक्सीलरेशन 25 का देगा। क्या डीपीआई का रेंज इन दोनों mouse में आपको देखने को मिलता है? रेजर में आपको जहां 400 से 6400 का जो रेंज है वो देखने को मिल रहा है, वहीं Logitech में 200 से 8000 का जो वास्ट रेंज है ये आपको Logitech G102 में देखने को मिलता है। हमने खूब सारी बात जो है यहाँ ट्रैकिंग को टेस्ट कर लिया है और अभी टाइम है वो रिजल्ट आपसे साझा करने का। सबसे पहले अगर बात करें रेजर की, तो यहाँ पे जो हमने सीपीआई कांस्टेंट रखा था वो 786 का रखते हैं हमेशा ही, और यहाँ पे हमें जो एक्स काउंट सबसे लोएस्ट मिला है वो है 8, 8 और 9, तीन बार हमने टेस्ट किया है। और जो हाईएस्ट एक्स काउंट मिल रहा है वो 130, 170 एंड 120 मिल रहा है। तो यहाँ पे जो सेंसर की सेंसिटिविटी है उसमें फ्लक्चुएशन बहुत कम देखने को मिल रहा है। अब बात करेंगे Logitech की। Logitech में अगर एक्स काउंट देखते हैं, माइंडिंग इट कि जो हमारा सीपीआई है वो 786 सीपीआई पे कांस्टेंट है, वहां पे हमें जो एक्स काउंट देखने को मिल रहा है लोएस्ट पे वो 0 टू 12, 0 टू 10 और 19 देखने को मिल रहा है। इसका मतलब यहाँ पे भी बहुत ज्यादा फ्लक्चुएशन नहीं है, लेकिन फ्लक्चुएशन आपको देखने को मिलेगा हायर रीडिंग्स में। यहाँ पे जो आपको एक्स काउंट देखने को मिल रहा है वो 90, 200 और फिर 150 का देखने को मिल रहा है। ये जो फ्लक्चुएशन है ये कहीं ना कहीं बताती है कि रॉबिन का जो सेंसर है वो एक बराबर रीडिंग जो है नहीं दे रही है, कांस्टेंट रीडिंग नहीं दे रही है। रेजर का जो ओवरऑल परफॉर्मेंस है वो कंसिस्टेंट है, भले यहाँ पे आपकी डीपीआई रेंज कम हो, लेकिन यहाँ पर आपको ये भी ध्यान देना होगा कि आपको इधर ज्यादा डीपीआई रेंज चूज करना है या फिर through out the game play एक बराबर कांस्टेंट ट्रैकिंग स्पीड आपको चाहिए। ये डिसीजन, ये कॉल जो है आपका होना चाहिए। अब यहाँ पे बात करूं अगर दूसरे इनके फीचर्स की, यानी कि बैकलाइट वगैरह की, रंगीनियों की अगर बात कर ले तो यहाँ पर जो आपको रेजर है यहाँ पे सिर्फ दो ही लाइटिंग मोड आपको देखने को मिलेगा। वहीं Logitec में जो है आपको थोड़ा बेटर यानी कि आठ लाइटिंग मोड यहाँ पे देखने को मिलता है। और ये जो लाइटिंग मोड है इनके अगर विविडिटी सैचुरेशन की बात कर ले तो रेजर जो है थोड़ा सा ज्यादा ब्राइटर दिखता है Logitec की तुलना में, थोड़ा बेटर वहां पे दिखता है। हालांकि वहां पे सिर्फ दो ही मोड है, वैसे भी mouse में बहुत ज्यादा लाइटिंग चेंज नहीं होती। और अगर बात करें last but definitely not least इनके सॉफ्टवेयर सपोर्ट की, दोनों ही mouse जो है अच्छे ब्रांड की तरफ से आता है, तो नो डाउट दोनों में ही आपको सॉफ्टवेयर सपोर्ट बहुत अच्छा मिलने वाला है। और दोनों को ही इंस्टॉल करने के लिए आपको किसी प्रकार का एंटीवायरस जो है बंद करने की जरूरत नहीं पड़ती। सॉफ्टवेयर में आप की कस्टमाइजेशन कर लोगे, डीपीआई को टॉगल कर लोगे, पोलिंग रेट टॉगल कर लोगे, मैक्रो वगैरह सेट कर लोगे, तो ओवरऑल सॉफ्टवेयर के हिसाब से मेरे को आइडेंटिकल लगते हैं दोनों ही। लेकिन परफॉर्मेंस में जैसे कि मैंने बता दिया इस एपिसोड में काफी सारे डिफरेंसेस है। नीड के हिसाब से आपको चूज करना चाहिए। कोई ऐसा गेम खेल रहे हो जिसमें क्लॉ ग्रिप चाहिए G102, कोई ऐसा गेम है जिसपे आपको लंबे गेमिंग सेशन चलाने हैं, या फिर आपको बड़े हेवी mouse पे ऑलरेडी सेट किया हुआ है हाथ, तो आपको रेजर देखना है। आशा करता हूं आज का एपिसोड आपके काम आया होगा। इस वीडियो को लाइक करके इसलिए रखना क्योंकि ये जो वीडियो है आपको आगे भी बार बार काम आते रहेगा। डेडिकेटेड वीडियो भी साथ में दोनों ही mouse का चेक कर लेना, आपको बेटर डिसीजन लेने में वो चीज मदद करेगी। और एक बार आपने समझ लिया कि कौन सा mouse आपके लिए है तो खरीदोगे कहां से, हर तरह के बाइंग लिंक चाहे ऑफिशियल वेबसाइट का हो चाहे Amazon का हो, आपको वीडियो के नीचे देखने को मिल जाएगा। और एक बार आपने समझ लिया, खरीद लिया, तो करोगे क्या, इसके बाद आप अपने डेस्क में नए वाला mouse, नए वाला कीबोर्ड, नया वाला हेडफोन, जो भी हमारे एडवाइस से आप लेते हो उसका पिक लेकर मुझे मेरे Instagram handle at the rate techboxhindi official पे भेज दो और हम उस पिक्चर को उठाकर प्रॉमिस करता हूं वोटिंग पे लगाऊंगा। और वोटिंग में अगर आपके सेटअप को बढ़िया प्यार मिलता है तो हमारी तरफ से एक फ्री डोमिनोज का वाउचर।